कांग्रेस वॉर रूम के बाहर इस समय हम खड़े हैं। आपको बता दें कि हालांकि विधानसभा उपचुनाव की तारीखों का ऐलान तो नहीं हुआ है, लेकिन दोनों ही प्रमुख पार्टियों ने छः सीटों पर जो चुनाव उपचुनाव होंगे उसके लिए अभी से मंथन का दौर शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां भाजपा के नए बने प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़, नए प्रभारी राधा मोहन जी, विजय राहटकर जी और तमाम जो इनकी कमेटी जो बनी है उसके लिए लगातार जिलों के दौरे हो रहे हैं, लोगों से बातचीत हो रही है, टिकट पर मंथन किया जा रहा है। तो वहीं कांग्रेस में भी टिकटों पर मंथन किया जा रहा है। आपको एक विशेष बात बता दें कि इस समय कांग्रेस वॉर रूम के अंदर देवली-उनियारा विधानसभा सीट के लिए बैठक चल रही है। कौन टिकट का दावेदार होगा इस पर बातचीत चल रही है। वहाँ के जो स्थानीय कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं, जो पदाधिकारी हैं, उनके साथ में प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा के नेतृत्व में यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बैठक का आयोजन किया जा रहा है। लेकिन एक विशेष बात आपको बता दें कि करीब पाँच बार देवली-उनियारा विधानसभा सीट पे चुनाव हुए हैं और उसमें से सिर्फ एक बार 2013 में बीजेपी को जीत का स्वाद चखने को मिला था। बाकी तमाम बार कांग्रेस ने ही वहां से बाजी मारी है। और इस सीट पर उपचुनाव इसलिए हो रहे हैं क्योंकि आपको बता दें कि हरीश मीणा यहाँ से विधायक बने थे, लेकिन क्योंकि उन्होंने लोकसभा का भी चुनाव लड़ा तो वो अब वो सांसद बन चुके हैं, इसलिए ये सीट खाली हो चुकी है। यहाँ से कांग्रेस का उम्मीदवार कौन होगा इस पर अंदर कांग्रेस के वॉर रूम में मंथन चल रहा है। आपको बता दें कि जब भी इस प्रकार के चुनाव होते हैं तो चुनाव से कुछ दिन या फिर कुछ महीने पहले अपने अपने प्रत्याशियों के समर्थन में लोग पार्टी कार्यालय के बाहर आते हैं और अपने प्रत्याशी को टिकट दिलवाने के लिए उनके समर्थन में कई प्रकार की बातें होती हैं, किस समीकरण से उनका प्रत्याशी जीत सकता है उसके बारे में पार्टी कार्यालय को, पार्टी पदाधिकारियों को वो अवगत कराते हैं। हमारे साथ में देवली-उनियारा से आए एक सज्जन शामिल हैं जो इस समय कांग्रेस वॉर रूम के बाहर खड़े हैं अपने प्रत्याशी के समर्थन में। भाई साहब, किन के समर्थन में आप यहाँ आए हैं?
देखो, आज अभी तारीख का कोई ऐलान नहीं हुआ है उपचुनाव का, और अभी मंथन चल रहा है अंदर, पीसीसी के अंदर मीटिंग चल रही है। हमारे जो भी उम्मीदवार हैं अंदर गए हुए हैं। आज क्या मंथन होता है, किसके नाम से मोहर लगती है, अभी फ़िलहाल तारीख की घोषणा होने में भी कुछ समय बाकी है।
जी।
और वैसे देवली-उनियारा तो कांग्रेस का गढ़ रहा है शुरू से ही, और इससे पहले राजेंद्र जी गुर्जर थे, उनके सामने हमारे हरीश चंद्र जी मीणा आए थे, बड़ी अच्छी जीत दर्ज करी थी उन्होंने। फिर वापस दोबारा रिप्ट हुआ और वही हरीश जी चंद्र जी मीणा वहाँ से एमएलए बने। एमएलए बनने के बाद में वापस सांसद का चुनाव भी हरीश जी को लड़ाया गया वहाँ से, और बहुत भारी मतों से हरीश जी ने विजय बनाई। और
भाई साहब, एक विशेष बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि अगर अब तक हुए परिसीमन के बाद में चार चुनाव वहाँ पर हुए हैं 2008 से लेके ये 2024 तक, बीजेपी ने गुर्जर जाति पर भरोसा दिखाया तो वहीं कांग्रेस ने कहीं ना कहीं मीणा जाति पे भरोसा दिखाया। तो इस समीकरण के हिसाब से क्या लगता है आपको कि अब जो अब उम्मीदवार ये उपचुनाव में आएगा वो किस जाति से आ सकता है?
देखो, जाति की मैं बात करूं तो ज़्यादातर बीजेपी गुर्जर को टिकट देती आई है, कांग्रेस मीना समाज से टिकट देती आई है, क्योंकि एक जाति बाहुमूल्य के हिसाब से टिकट वितरण हो रहा है। इस बार हमारे को ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर देवली-उनियारा के अंदर क्षेत्रीय की डिमांड ज़्यादा हो रही है। ये क्षेत्रीय की डिमांड बीजेपी में भी हो रही है, कांग्रेस में भी हो रही है। हम चाहते हैं कि इस बार हमारा क्षेत्रीय उम्मीदवार वहाँ से उम्मीदवार बन के आए और गांव का विकास अच्छा हुए।
वहाँ पर हरीश चंद्र मीणा जी जैसे सबको पता है वो विधायक बने थे, विजय बैंसला को उन्होंने कई हज़ार मतों से हराया था। और देवली-उनियारा उस बेल्ट की हम बात करें तो कहीं ना कहीं सचिन पायलट साहब का भी वर्चस्व वहाँ पर है, उनके भी समर्थक काफ़ी तादाद में, हरीश चंद्र मीणा जी के भी समर्थक काफ़ी तादाद में है। तो क्या लगता है आपको कि इन दोनों ही पायलट साहब की बात कर लें, हरीश चंद्र मीणा जी की बात कर लें, तो इनका जो जादू है क्या इस उपचुनाव में भी चलेगा?
ज़रूर चलेगा और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि 100% देवली-उनियारा कांग्रेस की झोली में सीट जाएगी। चाहे बीजेपी कैसा भी उम्मीदवार लिया है, चाहे पैरासूट लाए, चाहे लोकल उम्मीदवार को उतारे, फिर भी कांग्रेस वहाँ से विजय होकर आएगी और ये सचिन पायलट और हरीश चंद्र जी मीणा की जोड़ी कामयाब रहेगी। और टोंक जिले में एक बार सचिन पायलट साहब का और माननीय हमारे आदरणीय हरीश चंद्र जी मीणा साहब का एक वर्चस्व कायम होगा।
तो आपने देखा देवली-उनियारा विधानसभा सीट से ये वहाँ के स्थानीय लोग हैं जो कांग्रेस के समर्थक हैं और इनका साफ तौर पर कहना है कि इस बार भी जो उपचुनाव होंगे उसके अंदर सचिन पायलट और हरीश चंद्र मीणा का जोड़ी का जो जादू है वो एक बार फिर से चलेगा। और जो भी उम्मीदवार कांग्रेस वहाँ से उतारती है, क्षेत्रीय उम्मीदवारों की इन्होंने बात कही है कि हमें उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी क्षेत्रीय उम्मीदवार वहाँ पर उतारे और जाहिर सी बात है क्षेत्रीय उम्मीदवार का वहाँ पर जो कनेक्ट होता है लोकल लोगों से वो भी होता है और उस हिसाब से क्षेत्रीय उम्मीदवार अगर वहाँ पर उतरते हैं, जिस प्रकार से यहाँ के जो कांग्रेस समर्थक लोग हैं वो बात कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है जीत होना इनके हिसाब से तय माना जा रहा है। और बीजेपी की इन्होंने बात करी कि अभी तक बीजेपी को एक बार को छोड़ के वहाँ से जीत नहीं मिली और यही चीज़ आगे भी कायम रहेगी। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।